दिवाली सर पे है एंड घर का काम करते करते सबको चमकाते चमकाते पता ही नहीं चला कि टाइम कैसे निकल गया। अभी तो पार्लर जाने का टाइम है ही नहीं, तो हम अपने बालों को कैसे चमकाएं एंड स्किन को कैसे चमचा चमकाएं, बिकॉज अभी तो सारे पार्लर्स बंद होंगे एंड अपॉइंटमेंट्स भी नहीं मिलेगा। बट हम घर में क्या कर सकते हैं, ये इसको मैं बोलूँगी EMERGENCY सिचुएशन। तो ये आपको ध्यान रखना है, जो भी मैं अभी बोलने वाली हूँ ये सिर्फ EMERGENCY सिचुएशन में ही आपको यूज़ करना है। एंड आपको अगर आपने लास्ट 15 डेज़ के अंदर में पार्लर से कोई सर्विस लिया हुआ है, कोई ट्रीटमेंट कराया है, तो इसको करने की ज़रूरत है नहीं। तो फर्स्ट हम आ जाते हैं कि हेयर को कैसे चमकाएं, वो भी घर बैठे। तो अगर आपका यहाँ दो सेक्शन हो जाता है हमेशा, जैसे मैं बोलती हूँ कि एक आपका स्कैल्प पार्ट हो जाता है एंड आपका हेयर पार्ट हो जाता है। तो इसके लिए एकदम सिंपल सोल्यूशन आपका ये है जो आप घर में अपने आप कर सकते हो। जो ऑलिव ऑयल आपके पास होगा या नहीं भी होगा तो आपको किसी भी स्टेशनरी दुकान में मिल जाएगा। अगर आपके पास खाने वाला ऑलिव ऑयल है तो आप वो भी यूज़ में ला सकते हो, बट ये ध्यान रखना कि ये इसमें कोई मिक्स नहीं हो। जैसे बहुत सारे ऑलिव ऑयल ऐसे आते हैं जो मिक्स होते हैं, ये ऑयल भी है वो भी है, ये भी, हमको ये नहीं चाहिए। आप सिंपल एक ऑलिव ऑयल ले लो, एक नींबू का टुकड़ा ले लो एंड उसमें आप उसको मिक्स कर दो। उसको आपको अलग रखना है, बट पहले हमको स्कैल्प को थोड़ा सा क्लीन करना पड़ेगा, बिकॉज अगर आपका स्कैल्प में ऑयलीनेस एंड स्टिकीनेस रह जाएगा ना, तो वो जो बाउंस होता है हेयर में वो बाउंस नहीं आएगा। तो उसके लिए जो नींबू का टुकड़ा और एक लीजिए आप एंड उसको ऐसे पार्ट पार्ट करके डायरेक्ट स्कैल्प में लगाइए। अब क्योंकि नींबू is highly acidic in nature, तो वो थोड़ा पीलिंग का काम करेगा। तो जब आपका वो सेबम निकल जाएगा हेयर से, तो आपके जो रूट्स है वो खिले खिले लगेंगे एंड एक बाउंस लुक आएगा। तो इसमें ये हो सकता है, आप ध्यान रखना कि एक डेढ़ मिनट तक वो हल्का आपका जलाएगा, थोड़ा थोड़ा इरिटेशन आपको होगा जो कि नॉर्मल है। बट अगर आपका कहीं पर कट है या फिर कुछ स्टिचेस है या इस तरह के एबनॉर्मल स्किन है तो आपको ये नहीं करना है। तो वो आपने लगा दिया, सिर्फ स्कैल्प में लगाना है, हमको पार्ट करना है, नींबू लेना है और उसको सिर्फ घिसना है ऑल ओवर द स्कैल्प। ये आपका हो गया। ये आपका क्लीन एंड पील करने में ये बहुत ही ज़्यादा आपका इफेक्टिव है घर में करने के लिए, बट हमको ये, आपको ये हमेशा नहीं करना है। सेकेंड, हेयर के लिए क्या करें कि थोड़ा सा सॉफ्टनेस आ जाए, थोड़ा सा शाइन आ जाए एंड हेयर थोड़ा थोड़ा खिल जाए। बिकॉज दिवाली में क्या होता है ना, चाहते कि हम लोग थोड़ा सा खिल जाए, राइट, थोड़ा हेयर भी शाइन हो जाए, थोड़ा स्किन भी शाइन हो जाए, तो क्या बात। तो हमने जो वो सोल्यूशन बना के रखा था ऑलिव ऑयल एंड लेमन का, तो उसको आपको लेके पहले आप हेयर को कोम कर लीजिएगा।
करके एंड आपके हेयर साफ सुथरे होने चाहिए, ये आप हमेशा ध्यान रखना। आप हेयर में या स्किन में जब भी कुछ करो तो आपका हेयर और skin should be very clean. तो पहले आप शैम्पू कर लीजिएगा एक दिन पहले, या उसी दिन सुबह कर लिया, या दो तीन घंटे कर लिया पहले। तो उसके बाद आपको उसको अच्छे से कोम कर लेना है एंड सेक्शन बाय सेक्शन वो जो आपने मिक्स करके रखा है, थोड़ा सा ऑलिव ऑयल है उसमें थोड़ा हमने लेमन जूस मिक्स कर दिया, तो उसको आपको सिर्फ हेयर लेंथ में लगाना है, स्कैल्प में उसको नहीं लगाना है। तो हमको बहुत जेंटली लगाना है, थोड़ा पार्ट कर लीजिए एंड पार्ट पार्ट करके आप ऑल ओवर जो आपका हेयर है, और थोड़ा ध्यान रखिए क्योंकि हम लोग का जो हेयर का जो एंड होता है ये थोड़ा ज़्यादा रफ होता है, तो वहाँ आपको थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत करना है, थोड़ा सा केयरफुली और थोड़ा सा उसको प्यार से अच्छे से मसाज करके उसको लगाना है। एंड लगाने के बाद आपको वापस से कॉम नहीं करना है। अगर आपके छोटे बाल हैं मेरे जैसे तो आप उसको ऐसे ही खुला छोड़ सकते हो, और अगर थोड़े लंबे बाल हैं तो उसमें आप चोटी कर लो या बन बना लो, करके उसको थोड़ा सा टाई कर दो, बहुत टाइटली हमको टाई नहीं करना है। एंड उसके बाद क्योंकि जैसे पार्लर में हम हमेशा करते हैं जो स्टीम देते हैं, बिना स्टीम का स्पा होता ही नहीं है, बट घर में तो ये पॉसिबल है नहीं, बट हमें वो स्टीम चाहिए। स्टीम इसलिए चाहिए बिकॉज जो हम लोगों ने लगाया है वो थोड़ा पेनिट्रेशन हो जाए अंदर से अच्छे से। तो उसके लिए बहुत सिंपल, आपके पास शावर कैप होगा ही, अगर शावर कैप है तो शावर कैप से ढक दीजिए, अगर शावर कैप नहीं है कोई बात नहीं, कोई बड़ा प्लास्टिक का बैग तो है आपके पास, पॉलीथीन बैग, तो वो भी आप अपने हेड के हिसाब से लेके उसको थोड़ा टाई कर दीजिए। एंड कितने मिनट उसको रखना है, जब, क्योंकि ये डिपेंड करेगा कि आपका रूम टेम्परेचर कितना है, उस पर ये डिपेंड करेगा कि वो कितनी देर में गर्म हो रहा है, एंड आपका बॉडी हीट कितना है उस पर भी ये डिपेंड करेगा। तो 10 से 15 मिनट के अंदर में मैक्स टू मैक्स इसमें आपको एक हीट फील होगा, जो आपके बॉडी का ही हीट है, हमको एक्सटर्नल हीट हमको नहीं देना है इसमें। तो जब आपको फील होने लगे ना कि ये मेरा हल्का हल्का थोड़ा वार्म फील आ रहा है, तो आप उसको उसके बाद 10 मिनट्स तक छोड़ दीजिए। और अगर आप ऐसे कोई जगह में हो जहाँ बहुत सर्दी पड़ती है तो आपको ये हीट आने में काफ़ी टाइम ले लेगा, तो उसमें आप क्या कर सकते हो, ओवर द जो अपने शावर कैप लगाया उसके ऊपर एक मोटा तौलिया जो है उसको आप थोड़ा रैप करके रख सकते हो, तो इसमें आपको गर्म होने में बहुत मदद मिलेगी। तो इससे ज़्यादा टाइम हमको रखना नहीं है। तो जब वो वार्म हो जाए टेन फिफ्टीन मिनट्स बाद उसको निकाल लेना है। निकाल के फिर डायरेक्टली नहीं धोना है उसको, फिर रूम टेम्परेचर में हम लोग लाएंगे, पाँच दस मिनट छोड़ देंगे, पाँच दस मिनट भी नहीं लगता, पाँच सात मिनट में वो नॉर्मल टेम्परेचर में आ जाता है। फिर उसको आप पहले पानी से धोइए। कौन सा पानी से धोना है, गर्म पानी नहीं, बिल्कुल नहीं, जो नॉर्मल वाटर टैप वाटर आता है। अगर आपको ठंड लगती है ठंडे पानी से, तो आप ये दोपहर को कर सकते हैं। दोपहर में पानी का टैंकी थोड़ा गर्म होता है तो वो पानी भी थोड़ा ऐसे वार्म वाटर आ जाता है, और अगर ठंडे पानी से धो सकते हैं तो दैट इज़ बेस्ट। तो आपको पहले वॉश कर लेना है विथ वाटर एंड उसके बाद आपको कोई माइल्ड शैम्पू, ये बहुत ज़रूरी है कि आप माइल्ड शैम्पू यूज़ करें एंड शैम्पू करना बहुत ज़रूरी है। तो आप शैम्पू करके उसको निकाल दिए एंड आपके पास जो भी आप कंडीशनर यूज़ करते हो आप प्लीज़ कंडीशनर का यूज़ करें, या कंडीशनर को दो मिनट लगा के रखें, फिर उसको वॉश कर दें एंड उसके बाद टॉवल ड्राई करके फिर आप बहुत प्यार से प्लीज़, मैंने हमेशा देख मैंने देखा है मेरे प्रोफेशन में कि जब भी मैं किसी को बोलती हूँ आप शैम्पू करो या कोम करो, पता नहीं ऐसा लगता है कि नफ़रत निकाल रहे हैं अपने हेयर से। आप थोड़ा सा प्यार कर लो अपने हेयर से, बहुत सॉफ्टली उसको आप वॉश भी करो, सॉफ्टली आप कोम भी करो, थोड़ा सा प्यार से, आपका ही हेयर है ना, आपको ही देखभाल करनी है, तो थोड़ा सा प्यार से आपने उसको फिर धीरे धीरे कोम लगाया। अगर आप सेरम यूज़ करते हो तो दैट इज़ बेस्ट. तो इससे होने वाला है क्या, इससे जैसे मैंने हम लोगों ने लेमन स्कैल्प पे यूज़ किया, अगर थोड़े बहुत डैंड्रफ है आपके तो वो ठीक हो जाएंगे, या फिर जो ऑयल जम जमा जम जाता है, जो सेबम हम लोग बोलते हैं, अब अगर आप एक्सटर्नल ऑयल नहीं भी लगा रहे हो तो भी हम लोग का जो स्कैल्प है वो ऑयल प्रोड्यूस करता ही रहता है जब हम एडल्ट हो जाते हैं उसके बाद, तो वो ना जम जम के स्टिकीनेस दे देता है, जिसकी वजह से बाउंस नहीं आता है, तो वो आपका बाउंस ही हो जाएगा, नंबर वन। नंबर टू, हेयर आपके सॉफ्ट एंड स्मूथ हो जाएंगे एंड जो एक शाइन आपको दिख जाएगा। ये एक टेम्पोररीली मैंने आपको टिप्स दिया जो आप सिर्फ दिवाली में नहीं, आप कभी भी ऐसे EMERGENCY सिचुएशन में पड़ जाए कि अगर अचानक सबके कहीं जाना हो एंड आपके पास टाइम नहीं है कि पार्लर में जाए, EMERGENCY सिचुएशन हमेशा मैं बोल रही हूँ, वो ध्यान में रखना, तो इससे आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यकीन नहीं आता तो आप करके देखिएगा, फिर मुझे बोलिएगा। ओके, तो अभी हम नेक्स्ट में जाते हैं कि हेयर को तो चमका लिया, अब थोड़ा सा कुछ मेरे स्किन के लिए भी हो जाए, राइट। तो स्किन के लिए भी मैं फटाफट बोल देती हूँ। अच्छा, मैं इसमें हेयर का एक बात और करना चाहती हूँ कि क्या इससे हेयर फॉल रुक जाएगा, क्या इससे हेयर स्ट्रेट हो जाएगा, कर्ली हो जाएगा? नहीं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। ये सिर्फ आपके हेयर को एक सॉफ्टनेस दे देगा, एक बाउंसी लुक दे देगा, एक शाइन दे देगा। उसके बाद आप अपने हेयर को जैसे भी स्टाइल करना चाहो कर सकते हो। तो स्किन में बहुत फटाफट और जल्दी में क्या करें, तो इसमें दो मैं आपको बोलती हूँ, दो ऑप्शन, बिकॉज सबकी स्किन एक जैसे नहीं है। यहाँ मेरे काम में मैं स्किन चेक करके देती हूँ जो भी काम करते हैं, बट आपको मैं देख नहीं पा रही हूँ, तो सर हर एक स्किन अलग होता है। ओके, तो जैसे फर्स्ट ऑप्शन में आएगा अगर आपके पास नीम पाउडर है तो, क्योंकि अभी मोस्टली बहुत सारे घर में इस तरह के पाउडर्स रखते हैं। नीम पाउडर नहीं है तो क्या करना है तो भी मैं बोल देती हूँ, बट अगर ये है तो this is the best option. तो उसमें कुछ नहीं, अगर पहले आपके चेहरा साफ होना चाहिए, प्लीज़ उसको प्लीज़ साफ करके करना। तो फेस वॉश कर लिया या क्लिनजर कर लिया, जो भी क्लीन हो गया, एंड नीम पाउडर को थोड़ा सा आपको मिक्स करना है। अगर आपके घर में नीम का लिप पेड़ है ना, तो वो लिप्स कलेक्ट करके उसको धो धा के भी उसको आप पेस्ट करके कर सकते हो। तो इसमें हमको कुछ नहीं करना है, बस वाटर मिक्सअप करना है। जब वो पेस्ट बन जाए थोड़ा, वो आप लगा के रखो। Face and sorry face and neck दोनों में आपको करना है। तो कितना देर करना है ये लगा के, टेन मिनट्स जैसा। एक्चुअली इसको आप बहुत देर भी रख सकते हो, बट यहाँ हमको एक एक्सफोलिएशन करना है। देखो स्किन में ग्लो क्यों नहीं आता है पता है, बहुत सारे लोगों का होता है मैं फेशियल करती हूँ, मैं बहुत केयर करती हूँ, फिर भी ग्लो नहीं है। ग्लो नहीं है का रीज़न ये है कि आपका अगर जब डेड सेल आ जाएगा तो डेड सेल आपके ग्लो को कवर अप कर देता है। तो अगर आपको ग्लो चाहिए ना, तो वो डेड सेल पहले आपको निकालना होगा। तो वो डेड सेल, वो नीम जो आपने लगाया ना, वो जो छोटे छोटे एकदम माइल्ड दाने होते हैं, तो जब आपको टेन मिनट्स या फिफ्टीन मिनट्स बाद जब उसको निकालोगे तो पहले वॉश योर हैंड्स, हैंड्स को हमेशा ही वॉश करके फिर फेस में लगाना है। तो आप हा, हाथों को ना पानी में, जैसे नॉर्मल वाटर में डिप करके उसको पहले भिगो देना, भिगो के थोड़ा सॉफ्ट कर देना, बिकॉज टेन मिनट्स में थोड़ा सा तो वो सूख जाएगा। हमको इसको सुखाना नहीं है, राइट, हमको जस्ट एक्सफोलिएट करना है, डेड सेल को निकालना है। तो थोड़ा सा हाथ को गीला करके फिर आप उसको भी गीला कर दीजिए पैक को, एंड देन आप उसमें वो वाटर में डिप करके फिर राउंड राउंड करके आपको घिसना है। एंड जहाँ आप जिगजैग कर पाते हो, जिगजैग यानी this and round round means this, तो अगर आप जिगजैग करोगे तो अच्छा है वो, अगर नहीं कर पा सकते हो देन आप थोड़ा हल्का, बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है। इवन आप आइज़ के अराउंड्स में भी कर सकते हो, ओवर द लिप्स भी कर सकते हो, एंड गले में ऑफकोर्स करना है। तो ये करके आपको धो देना है। देन आपको लगेगा कि बस यहाँ तक फिनिश है, नहीं, आपको वापस से थोड़ा सा फेस वॉश लेके आपको करना है। बट इस बार आप फेस वॉश डायरेक्टली नहीं लगाएंगे, फेस वॉश में थोड़ा सा पानी ऐड करके उसको डायल्यूट करके हमको धोना है। अरे आप सोच रहे हो कि धो लिया तो सब निकल जाएगा, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, आपको धोना ज़रूरी होता है, ठीक है। एंड अगर ये आपका नीम वाला आपके पास अवेलेबल नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हो आप एक बी हनी ले लीजिए। मैं जैसे जनरली डाबर डाबर वाला यूज़ करती हूँ, आप जो भी आपको पसंद हो अवेलेबल है, बट वो बी हनी होना चाहिए, बी से निकला हुआ मधुमक्खी का हनी। तो वो लेके उसमें भी आप थोड़ा सा नींबू डाल दीजिएगा, ठीक है। लेकिन पहले हमको फेस वॉश करना ज़रूरी है। दो तीन बूंद उसमें आप नींबू डाल दीजिएगा एंड उसके बाद आपको फेस में वो सोल्यूशन लगाना है। कितना मिनट रखना है, तीन से चार मिनट, इससे ज़्यादा नहीं, फेस एंड गले दोनों में भी। तो ये क्या करेगा ना, ये आपका थोड़ा टैनिंग भी रिमूव करेगा, थोड़ा एक्सफोलिएशन भी करेगा एंड डीप क्लीनिंग भी ये कर देगा। तो उसको आपको फिर थोड़ा सा पानी से फिर आप थोड़ा सा सर्कुलेशन मूवमेंट आप दे दोगे एंड फिर आप उसको पानी से धो दोगे। <clears throat> सॉरी, पानी से धोने के बाद हमको फेस वॉश करना है। जी हाँ, बिल्कुल करना है। जैसे मैंने बताया, थोड़ा सा आपको फेस वॉश एंड थोड़ा आपको पानी लेके डाइल्यूट करके फिर से धोना है। तो दोनों नहीं करना है आपको, राइट। आपके पास जो भी अवेलेबल है, जो भी आपको कन्वीनियंट लगे, या तो नीम वाला कर लीजिए या हनी वाला कर लीजिए, दोनों मिक्स नहीं करना है। ओके, नेक्स्ट अभी हमको क्या करना है, तो इसके बाद आपको अगर चाहिए कि थोड़ा सा मेरा फेयरनेस, फेयर वाला लुक आ जाए, आप गोरे नहीं हो जाओगे इससे, बट थोड़ा सा एक फेयरनेस आपका लुक अगर चाहिए तो उसके लिए आप उड़द की दाल आपके घर में पड़ी होगी, नहीं होगी तो किनारे की दुकान में आपको मिल जाएगी। उड़द की दाल ले लीजिए, चाहे वो सिलबट्टा में हो या मिक्सी में हो, मसाला वाला जार लीजिएगा, बट वो दोनों एक शर्त पे करना है कि वो क्लीन होना चाहिए, नहीं तो इसमें हम मैक्सिमम मसाला वगैरह पीसते हैं तो वो जल सकता है आपकी स्किन में, राइट। तो वो आप मिक्स कर लीजिए, वो मिक्स करके थोड़ा सा वाटर से वो मिक्स मिक्सचर आपका रेडी हो गया। एंड इसमें आपको ऐड करना है मिल्क पाउडर, जो ये एवरीडे या इस तरह के जो छोटे छोटे पाउच में आते हैं मिल्क, तो वो पाउडर आप थोड़ा सा उसमें ऐड करके देन वो आपका जो आपने जो फेस को प्रिपेयर करके रखा है पहले वाले स्टेप में, उसके ऊपर आपको इसको लगाना है। कितना मिनट्स रखना है, ten to fifteen minutes. Again ये डिपेंड करेगा कि आपका रूम टेम्परेचर कितना है, आपका बॉडी टेम्परेचर कितना है, उस पर ये डिपेंड करेगा कितने टाइम में ये सूख रहा है। हमको सुखाना नहीं है, हमको सेमी ड्राई करना है। तो मैक्स टू मैक्स ये टेन टू फिफ्टीन मिनट्स में हो जाता है, सुखाइएगा नहीं प्लीज़। देन उसको आप फिर वही सेम टेक्निक से थोड़ा पानी को, पानी में हाथ को गीला कीजिए, उसको डैब डैब कीजिए, वो जब गीला हो जाएगा तो बहुत हल्के हाथों से उसको थोड़ा राउंड राउंड मूवमेंट देके आपको निकाल लेना है। फेस वॉश करना है, जी हाँ, वही पानी से आपको डाइल्यूट करके फेस वॉश कर लीजिए। रुक जाइए एक सेकेंड, आप सोचते होंगे कि डूज तो बता दिया, बट कुछ भी आप करो ना उसका एक डूज होता है एंड don'ts होता है। डूज आपने सुन लिया, don'ts आपको सुनना ज़रूरी है because little knowledge is very dangerous, right. आधा अधूरा ज्ञान बहुत डेंजरस होता है। तो ये किनको नहीं करना है, अगर आप कोई मेडिकल ट्रीटमेंट में है, अगर आपका कोई केमिकल ट्रीटमेंट हुआ है, या फिर पार्लर से आप कोई, आप कहीं से भी कोई भी ट्रीटमेंट में हो, तो आपको ये बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। अगर आपने हाल फिलहाल ही में फोर्टीन डेज के गैप से पहले आपने अगर फेशियल या कोई भी चीज़ कराया है तो आपको ये बिल्कुल नहीं करना है। कितने उम्र के लोग इस चीज़ को कर सकते हैं? फिफ्टीन प्लस, क्योंकि फिफ्टीन प्लस से नीचे में हमको एक्सफोलिएशन नहीं चाहिए, वो ऑटोमेटिकली अपने आप नेचुरली हो जाता है। तो फिफ्टीन प्लस के किसी भी मेल फीमेल दोनों आप इसको कर सकते हैं। एंड करके आप बताइएगा ज़रूर कि आपको कैसा लगा, राइट। तो जाते जाते, क्योंकि आप यहाँ तक मेरे पास आ ही गए हो, क्योंकि मैं एक लेडी वन, हमेशा ना मैं लेडीज़ के बीच में ही रहती हूँ, मैं लेडीज़ लोगों के साथ मेरा काम होता है सारा, तो I know कि कैसा होता है। दिवाली में हाथ काम करते करते हाथ पैर दोनों ही गंदे हो जाते हैं, राइट। तो थोड़ा सा कुछ टिप मिल जाए कि चलो हाथ पैर भी थोड़ा सा चमकने लगे, जो ये इतना काम काम कर कर के जैसे जो थोड़े काले पड़ गए हाथ, वो ठीक हो जाए।
तो इसके लिए भी मैं थोड़ा आपका <laughs> टिप दे देती हूँ, बट ये उनके लिए है जो अभी तक मेरे साथ वीडियो में है। तो इसमें क्या करना है, जैसे आपने ऑलिव ऑयल लिया था ना, ऑलिव ऑयल एंड अगर आपके ड्राई स्किन है ना तो आप ऑलिव ऑयल एंड नींबू ले लीजिए, और अगर आपका ऑयली स्किन है तो आप उसमें थोड़ा सा हनी एंड लेमन ले लीजिए, दोनों में से कोई भी एक, या फिर आप मिक्स भी कर सकते हो ये इंग्रेडिएंट्स। उसको लेके ना आप वो जो नींबू निचोड़ के रखा है, जो नींबू पड़ा है ना आपका निचोड़ा हुआ नींबू, उसी से उसको डिप करके ना अपने हाथों में एंड पैरों में इतना तक आप उसको रब कीजिए। इसमें कुछ नहीं मिक्स कीजिएगा प्लीज़। एंड नेल्स के अंदर भी तो थो, थोड़ा सा उसको आप रबिंग करके लगाइए, हैंड में भी एंड लेग्स में भी। लेग्स मतलब टो में हम लोग का जो फीट है उतना तक। एंड उसको कितना देर रखना है, टू थ्री मिनट्स ओनली। फिर उसको पानी से साफ़ कर दीजिए। पानी से साफ़ हो गया, फिर आपको मॉइस्चराइज़र लगाना ज़रूरी है, राइट। तो जैसे हम लोगों ने हेयर में सारा कुछ करने के बाद कंडीशनर एंड सीरम लगाया था, हाथ में एंड पैर में धोने के बाद हमको मॉइस्चराइज़र या बॉडी लोशन ज़रूर से लगाना है। एंड वैसे ही आपको फेस में ये सब पूरा प्रोसेस होने के बाद में आपको तुरंत ही, या तो आपके पास सीरम होगा, मॉइस्चराइज़र होगा, टोनर होगा, कुछ तो होगा आपके पास, क्रीम जो भी आप यूज़ करते हैं आप प्लीज़ उसे लगा लीजिए। एंड उसके ऊपर फिर आप सनस्क्रीन लगाइएगा, डायरेक्टली सनस्क्रीन नहीं लगाना है, right. So I wish you all the best, I wish you a very very happy Diwali. So मेरी वीडियो आपको बेनिफिटेड लगी या, या फिर अगर आपको लगा कि थोड़ा नॉलेज बढ़ा तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, तो इससे थोड़ा मोटिवेशन भी मिल जाता है एंड आप लोगों के पास मेरा वीडियो भी पहुंचता रहेगा।